हेलो फ्रेंट्स सिविल गुरू में आपका स्वागत है आज के विडियो में हम बेडरूम का फॉल सिलिंग का ड्रॉइंग कैसे करते हैं ओटोकैट में वह देखेंगे हमारे पास बेडरूम की साइज अवैलिबल है 13 ft 10 इंच बाई 12 इंच तो यह बेडरूम साइज में कैसे ह हम फॉलस सिलिंग का ड्रॉइंग करते हैं तो आज यह हम ऐच अठोपर देखने वाले हैं है कि तो चलो स्टार्ट करते हैं ऑस्टोगेटव पर जा करें बनाते हैं हमहरे पास रों का जो ड्रॉइन्शियल है 13.10 इंच 12.02 इंच तो इसके मुताबी पहले हम रैक्टेंकल ड्रॉ कर लेते हैं लाइन कमांड लिया है हमने 13.10 इंच डैमेंशन लिया लाइन बनाई एंटर किया फिर नीचे आए 12.02 इंच फिर लाइन बनाई 13.10 इंच एंटर फिर 12.02 इंच या से करके भी आप एंड कर सकते हो तो यह हमारा रेक्टेंगल रेडी हो गया जो इनर माप है रूम का वह रेडी हो गया अब उसका डायमेंशन एक बार चेक कर लेते हैं कर दैमेंशन कमांड से क्योंकि बाद में ड्रोइंग करने के बाद कुछ गलती आती है तो दिक्कत रहेग अब बारा फीट 2 हिधर भी मिल रहा है और इदर भी 12 फीट 2 इंच मिल रहा है तो चाहिए रैक्टेंगल हमारा सही है जो स्करमह सारे करता है जो फ्रोइंग जो रम का इनर मनेंशन और क्योंकि वह पार्ट में हम डिजाइन नहीं करने वाले है दो फूट छजा आने के कारण वह आफसेट रहता है तो सिलिंग का उसमें हम डिजाइन वह पार्ट का नहीं करेंगे यह हमारा दो फूट का आफसेट आ गया अब बेड की साइज साधे-छे-बाइ-6 फूट तो वह हमें एक रेक्टेंगल बना डेते हैं रेक्टेंगल कमांड से चेट बाइ-चेट का रेक्टेंगल हमने ड्रॉ कर दिया है वह अब एक बार चेक कर लेते हैं यह शे-फीट हो गया और यह शाडे-चे-फीट हो गया यह नीचे बेड आएग यह बेड हमने रख दिया पॉजिशन पे और अब इसका सेंटर निकालता है लाइन कमांड से हमने दोनों बाजू लाइन कीच के उसका जो सेंटर पॉइंट आया वो निकाल लिया और अब सरकल डॉड़ करके 1.5 फिट का रेडियस लिया इसलिए में तीन फिट का फैन मिल गया इसमें तो बाकी की जो लाइन है वह हम निकाल लेंगे शरकल सिलेक किया और ट्रीम कमांड से सारी आगे की लाइन हमने निकाल ली तो यह फैन का पॉइंट आ गया सिलिंग में हमें फैन पॉइंट यहां पे चाहिए वह निकल गया अब हमने वह सेंटर लाइन से पूरी लाइन कीची अब अब दो दोनों बाजू बेड के दोनों बाजू दो फीट ग्यारा इंच जगा रहती है वह हम देख सकते हैं तो एक फूट साढ़े पाँच इंच हमें सेंटर चाहिए एक सेंटर फैन का सेंटर आ गया अब वर्टिकल सेंटर जो चाहिए एक फीट साढ़ा पाँच मैंने ड्रो कर दिया भी लाइन कमांड से वह अभी कॉपी कमांड से कॉपी करके यही पॉइंट हम आगे ले जाएंगे तो दोनों सेंटर हमें मिल गए एक फीट साढ़े पाँच इंच की दोनों बाजू तो जो लाइट पॉइंट हम रखने वाले है यह लाइट आगे अब यह सेंटर पॉइंट हम कॉपी करके इसको आगे ले लेते हैं बेड के आगे वाली साइट पर क्योंकि वहां पर हमें यही सेंटर पर मुझे लाइट चाहिए तो यहां पर मैंने कॉपी करके आगे ले लिया यह डिस्टन्स है हमारे दो फीट पांच इंच और य तो यह सेंटर गलत आ रहा है दो फीट पांच इंच यहां पर आ रहा है मुझे तीन फीट तीन इंच चाहिए तो यह फिर से तीनो पॉइंट सिलेक्ट करता है अ मिर्यार कमंड लिया और सेंटर लेके यहां तीनो पॉइंट लाया दिये नो करकर दिया एन करकर तो यह उब्जेक्ट वह वाले भी रहेगे अब जो सेंटर सरकल सेंटर लिया था वहां पी हमने लाइट पॉइंट लगा दिया जो लाइने हमें नहीं जरूरत ही उसको एरेस कर दिया तो हमारे पांच लाइट पॉइंट आ गए बीच में एक फैन पॉइंट आ गया बेड के सेंटर में बेड पॉइंट आ गया तो यह हमारा सीलिंग का प्लान जो है वह रेडी हो गया है अब हम सीधी लाइन इसे बैड के उपर सीधी लाइन ने बना दी दोनों बाजू इसको कॉपी करके यहां पे ले लिया और बेढ हमें अभी जरूरत नहीं तो उसको मूँ कर देते हैं मूँ करके बाल ले ले लेते हैं तो यह इस प्रकार से हमारा डिजाइन फॉल्स सेलिंग का रेडी हुआ है अब जो मुझे फॉल्स सेलिंग की करनिश चाहिए वो तीन-ती कमांड से मैंने तीन इंच अंदर ले लिया यह यलो करके बता दिया अंदर हमने वह जो लाइन से रेफरेंस पॉइंट अंदर तीन-ती ले लिया कि वो जो तीनीज का गेप रहेगा उसमें लाइट पॉइंट रोप लाइट आएगी तो यह हम टेक्स लिख लेते हैं कि टेक्स कमांड से प्लान इसके उपर लिख दिया और अभी हम इसका सेक्शन भी ड्रॉ करने वाल है तो आपको पता चलेगा कि कौन सा ओफसेट रहेगा कितना सेलिंग मीचे काप है कितना उपर है काप लाइट के जगा वो पूरा सेक्शन में पता चलेगा सेक्शन ड्रॉ करने के लिए रेफरेंस लाइन हमें पहले चाहिए तो रेफरेंस लाइन के लिए एक्सेल वी वर्टिकल लाइज चाहिए इसके लिए रेफरेंस लाइन सब पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं फिर से XLV Enter, XLV, Enter, XLV, Enter तो पूरी reference line हमें मिल गई जो plan हमने draw कियाता है उसकी अब offset करके रूम की हाइट सब्सक्राइट हम अभी 11 फिट का हमारा रूम की साइज है तो 11 फिट का offset कर दिया बाकी की line ट्रिम कर दी य profoundly this line, फिर से फिर से एम रूम की हाइट 11 फि ले ले लेका tes, आपको बीच की गैरा रूम की हाइट लाइन ले लिया और बीच की line हम ट्रिम कमानड से निकाल लेंगे इस line से लेकर के ट्रिम कमानड से निकाल लिया नीचे वाली भी लाइन जो हमें नहीं चाहिए थी वो ट्रिम कमांड से निकाल ली अब ये रूम की हाइट आपको दिख रही है और ये बीच वाली तीन लाइन है वो रेफरेंस लाइन है जो हमने अभी उपर प्लान ड्रॉ किया इसकी अब ये हमने आपसेट किया डेट तक चाहिए इसलिए मैंने वो नारी निकाल ली है और ट्रिम करके आगे वाली जो रेफरेंस लाइन थी वो भी निकाल दी अब यहां से ऑपसेट एक फिट का लिया है बीच वाला पोशन मुझे सिलिंग से नीचे एक फिट तक चाहिए तो मैंने एक फिट का लिया और इसक कमान्ड से ये line भी निकाल दि design तो इस प्रकार से हमारा ऐप सेट होगा अभी जो हम में के लिए जगाए इसके लिए लिए हम ड्रॉ करेंगे पहले ये line निकाल दि wurde line कमान्ड प्रकार किया लिया फिर वापिस horizontal टीन इच और वर्टिकल टीन इच तो यह हमारा ऐसे त्यार होगा थीन इच उपर वर्टिकल टीन इच और लाइन कमांड से तीन इच अब इस जो लाइन है वो हम fillet कमांड से जोड लेंगे तो यह हमारा गाला लाइट ट्रोप लाइट के लिए हो गया, ओपसेट, यही सेम हमें उपर चाहिए, यह लाइट से अंदर गाला चाहिए, तीन इच हम वर्टिकल चले जाएंगे, तीन इच होरिजॉंटल और तीन इच वर्टिकल, अब फिलेट कमांड से इसको जोड लेंगे, तो यह हो गया हमारा ओफसेट तैयार, यह बाजू भी हम तीन इच उपर लेंगे, तीन इच होरिजॉंटल और तीन इच वर्टिकल, फिर उसको जोड लेंगे, आप जोड भी सकते हो, और फिलेट से कलंड कलक करोगे, तो बीच में जोड नहीं रहेगा, इसलिए मैंने डिलिट करके फिर से फिलेट से जोड दिया, बस यह हमारा सीलिंग का ओप्षर तैयार हो गया है, अब इसमें लाइट किस प्रकार से दिखेगी, वो हमने प्लान में जो बता है, वो लाइट का हम ट्रॉइंग कर लेंगे, यहाँ पहले रोप लाइट बता देता हूँ, सर्कल ड्रॉप किया, यह रोप लाइट का हम ने सर्कल ड्रॉप किया, रोप लाइट यहाँ पे हम फिक्स करने वाले हैं, तो नीचे से दिखाई ना दे, रोप लाइट को सही जगह पे फिक्स करेंगे, मूव कमांड इसके लिए यूज़ करेंगे, और यह मूव कमांड यह फिक्स हो गई लाइट, बस इसको अभी यह सर्कल को कॉपी करके, जा जा भी रोप लाइट आती है, वहाँ पे हम, उसको कॉपी करके सेट कर लेंगे, एक यहाँ पे आती है रोप लाइट, एक लाइट तीन रोप लाइट यहाँ पे हमने सेलिंग पे सेट की है, तो यह हो गई रोप लाइट अपनी, अब रोप लाइट जहां पे है, वह सेक्शन में हमें दिखाना है, तो इसके लिए जो प्लान में रोप लाइट दिखाई गई है, वही हम उसका लाइट लेके आगे उसको फिक्स करके, रेफरेंस लाइट यह सेंटर पॉइंट आ गया, एल कमांड लिया है, लाइट कमांड से रेफरेंस लिये लिया और उसको आगे नीचे ती तरब खीच लिया, अब ऐसी सेम लाइन को कॉपी करके हमने एक, दो और तीन, वह कॉपी कर लिया, तो यह हमारे सेंटर पॉइंट आ गयी, यह आपर लाइट आने वाली है, तो यह सेंटर पॉइंट से हम इसको ड्रॉव करेंगे, अब सेक्शन में इसको कैसे ड्रॉव करते हैं, तो देखेंगे अपसेट लिया है साढ़े चारी इधर और साढ़े चारी इधर नौ इच की लाइट मैंने पहले बताया ऐसे हम देने वाले हैं तो अपसेट कमांड से कि तीन लाइन ड्रॉ करी कि दो लाइन सेंटर से एक लाइन साढ़े चार एक लाइन साढ़े चार इधर दोनों लाइन ड्रॉ कर दी अब नीचे बॉटम से हमने ऑपसेट ले लिया कि तीन इंच का और आर्क लिया और पहले पहला पॉइंट पे सिलेक किया कि अब दूसरे पॉइंट पे और तिसरे पॉइंट के यह लाइट के अंदर की जो गोला होती है वो भ। हुआ हुई से से सेम तीनों में न द रॉघ कर लेंगा दोनों में आगे वाली याइन जो है उसमें भी ड्रॉ कर लेंगे एक इंच का उपसेट इधर लिया और एक इंच का इस आफसेट में लिया उपर का जो प्लग आता है उसका लाइड का वह ड्रॉव करने के लिए एक इंच का उपसेट ऊपर ले लिया प्लग के लिए जो अभी जरूरत नहीं है वो लाइन हम trim command से cut कर लेते हैं जो line हमें अब जरूरत नहीं है वो line trim command से उसको निकाल देते हैं जो पूरी line हमें नहीं चाहिए तो उसको delete command से भी हम निकाल सकते हैं सब्सक्राइब से किये त्रिम कमांड से रेफरेंस लेकर आगे की लाइन निकाल दी तो यह लाइट का अंदर का पोर्शन आप देख सकते हो तो यहार हो गया है कि जो जो लाइन हमें नहीं ज़रूरत है उसको रिमूप कर दिया यह लाइन कॉप लाइट जो रयिए है उसको क्वापी करρεί हमारे पास तीनों प्षिंद अप्शन है वहाँ पे लेफरेंस पॉइंट है यह हां पे सिल्यक यह क्वापी कर दिया अब जो लाइन नहीं ज़रू तो यह हो गए लाइट के पॉइंट सेक्शन में हमें ऐसे दिखेंगे तीनों लाइट के पॉइंट तो ऐसे आप प्लान और उसका सेक्शन बना सकते हैं तो फ्रेंड्स ऐसे प्लान और सेक्शन आप आटोकेट में बना के ड्राइंग तेयर कर सकते हो आपको यह वीडियो कैसा लगा वह आप कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हो आपका कोई और सुजा हो हम अगला वीडियो कैसे बनाएं आपकी क्या नीड है आप क्या चाहते हैं वह भी आप कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन जरूर दबाए ताकि मेरे हर वीडियो की नॉटिप्रिकेशन आपको मिलती रहें ऐसे ही मैं नॉलेज्वर वीडियो चैनल पर डालता रहता हूँ तो अपने फ्रेंट्स को भी शेयर करें धन्यवाद